पेटीम डेली एसाइपी क्या है कैसे इसका सुरुवात कर सकते हैं और कैसे यहाँ पे हम लोग जो है इन्वेस्टमेंट स्टार्ट कर सकते हैं इसके लिए क्या करना होगा कहां पे आप्सन मिलेगा और इससे रेड़ जो भी चीज़ें सब कुछ आनने वाले हैं आज की इस व करते हैं सब कुछ लेकिन उससे पहले अगर आप लोग मेरे इस चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लिजेगा वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर कीजेगा और साथे साथ बिल आगए उनको प्रिस करके अल से रेट कर लिजेगा ताकि जब हमें को वीडियो अपलोड कर उसका नोटिफिकेसन आप तक पहुंसता रहा है तो चलिए जानते हैं यहां पर सब कुछ पूरे डिटेल में यहां पर आपको बहुत सारे बैनर चलते हुए सो करेंगे यहां पर आप लोग अगर देखोगे तो आपको लास्ट वाले बैनर पे कुछ चीज़ परकार से सो करेगा Start Mutual Fund SIP और यहां पर देख सकते हो Daily Mutual Fund SIP सहीए करके मिलेगा या फिर आप लोग यहां पर सर्च कर सकते हो Daily MF SIP याने Daily Mutual Fund SIP ठीग है इतना करने के बाद यहां पर एक पेज जो है Open हो जाता है और इसके बाद जो आयं का प्रोसेस होए और मैं आपको बतायता हूँ ओपिन होने के बाद कुछ इस परकार से इंटरफेस आपको सो करेगा जहाँ पर आप लोग देख सकते हो आप पे टीम डेली साइपी सबसे उपर दिखेगा उसके बाद है इंटरदुसिंग फोर फर्स्ट तैम इंडिया और आप लोग यहाँ पर देख पाओगे डेली साइपी इंटरफेस फंड करके सो करेगा जहाँ पर आपको select amount and fund करना होता है फिर complete KYC करना होता है फिर pay with popular banks जो भी है आप लोग जो भी bank के उज़ करते हो उससे आपको pay करना होता है अब यहाँ पर fund मिलते हैं जिसको आप लोग change भी कर सकते हो सबसे पहला है आप देख सकते हो ICICI Prudential Multi Assist Fund Growth और उसके बाद है Blue Chip Fund Regular Growth और उसके बाद यहाँ पर आपको ICICI का Prudential Ultra Short Term Fund Growth मिल जाता है जिसमें आप लोग मातर 21 रुपीज से start कर सकते हो अब यह सारे सेवी रिसको मिटर देख लीचेगा जिसमें आपको सबसे पहला है उसमें भी भेरी हाई है जो Blue Chip Fund है उसमें भी आपको भेरी आई है और यहाँ पर ICICI Prudential Ultra Short Term जो है उसमें moderate है तो आप लोग इन सब चीज़ों को देख लीचेगा अच्छे सीन के बारे में डीटेल देख लीचेगा उसके बाद इन तीनों में से जो भी आपको चाहे सेलेक्ट कर सकते हो उसके बाद क्या करना है आप लोगों को यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ पर पूरा डीटेल बताया गया है आपको समझ में आ गया होगा उसके बाद है यहाँ पर आपको तीन ओफर किये गया है जो कि ICICI Prudential है और यहाँ पर और भी ज्यादा यहाँ पर skim जो है fund जो है add होने वाले है तो उसको आप लोग देहां से देखते रहिएगा चेक आउट करते रहिएगा तो पता चल जाएगा तो इसके बाद है कि what amount can I choose to start my SIP तो यहाँ पर है कि you can choose from six available options जिसमे 21, 51, 101, 201, 501 and 1001 करके आपको so कर जाता है इसके बाद यहाँ पर can I adjust a frequency of payment तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो बताएगा है currently we do not have the option of changing it to monthly weekly SIP ठीक है तो यहाँ पर आप लोग जो है frequency of payment जो है उसको अभी adjust नहीं कर सकते हो इसके अलगा कोई भी दिक्कत है तो आप rise the request कर सकते हो we will find a solution for you यहाँ पर जो भी आपका दिक्कत है rise the request में आगर पूछ सकते हो और यहाँ पर कुछ frequently asked question है ओ भी आपको यहाँ पर show कर जाएगा जिसमें getting invalid pen error what steps are to be taken next तो यहाँ पर आपको पूरा detail में समझा दिया गया है pen number is already linked with another account what steps are to be taken next तो यहाँ पर पूरा detail में बता गया है उसके बाद है कि I am unable to start daily SIP as it says that my pen card is blocked तो इसके बारे में पूरा detail बताया गया है फिर ऐसे ही करके बहुत सारे यहाँ पर आपके questions और इसके answers दिये गया है जिसको आप लोग easily यहाँ पर check out कर सकते हो उसके बाद यहाँ पर बुचा जाता है can I update my nominee anytime तो आप कर सकते हो कोई दिक्कत नहीं है और इसके सांसत यहाँ पर और भी जो आपके सारे जो भी query है यहाँ पर दिये गया है तो आप लोग इसे जरूर पढ़ लिजेगा अच्छे से ताकि आपको कोई भी आगया दिक्कत नहीं हो और यहाँ पर आपको start with daily जो करना है 21 से 51 से जो भी करना चाहो लग अगर 51 से आपको करना है यहाँ पर आपको pan number अपना डाल देना होगा उसके बाद confirm pan detail के बाद आगे बढ़ना है यहाँ पर आपको email id, date of birth, sellerate, business, others जो भी आपका पेसन है उसको select करना है फिर यहाँ पर select your annual income जो है below 1 lakh है, 1 to 10 lakh है, 10 lakh above है तो यह सबी चीज़े आपको यहाँ पे करके submit detail कर देना है, उसके बाद अपना bank जो है आपको यहाँ पर add कर देना है फिर आपका यहाँ पर daily SIP जो है start हो जाएगा और आप लोग इसका लाव उठा पाओगे तो उमीद करता हूँ जो भी मने बताया, आप लोगों को अच्छे समझ में आ गया होगा इससे कोई doubt हो, तो आप लोग comment box में comment करके पूछ सकते हो तो इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद मिलते हैं में वीडियो में तब तक के लिए टाटा, बैबै